इस वीडियो में नीट 23 की एक्सपेक्टेड कटोफ के बारे में बात करेंगे कि नीट 23 के लिए कितनी माक्स पर गौर्मेंट कोलीज में एडमिसन मिल जाएगा हमारे जो प्राणे वीवर्स हैं उनको इस बात का मौलूम है कि हम जो भी कटोफ प्रेडिक्ट करते हैं वो बिल्कुल एकुरेट रहती है क्योंकि हम डाटा एनलाइसिस करके ही कटोफ प्रेडिक्ट करते हैं व्यूज के लिए वीडियो बनाना हमारा कोई मतस्त नहीं है तो आईए बात करते हैं NEET 23 की एक्सपेक्टेड कटोफ के बारे में, तो कटोफ के लिए फेक्टर्स तो काफी होते हैं, मगर मैंली ये तीन फेक्टर्स कटोफ पर इफेक्टी डालते हैं, सबसे पहले difficulty level of cushion paper, number of candidate appeared in the exam, और तीसरा जो फेक्टर है वो है total seats, अब इसमें जो सबसे बड़ा factor है, वो है difficulty level of cushion paper, ये सबसे बड़ा factor यहां काम करता है, एक बार हम इस डाटा पर नजर डाल लेते हैं, तो देखते हैं कि 2020 में जो कटोफ रही थी, जनल काटेग्री की 611 कटोफ रही थी, उस समय जो total candidate appeared हुए थे, वो 13,67,000 candidate appeared हुए थे इसमें, वो total seats थी 7,899, जो paper का difficulty level था, वो easy था 2020 में, उसके बाद ऐसा easy paper आया नहीं है, 21 की बात करें, तो 595 कटोफ रही थी जनल कटेग्री की, total candidate appear हुए थे 15,45,000, यानि 1,78,000 candidate ज्यादा थे 21 में, 20 की बजाए, अब इसमें जो seat थी, मैं यहाँ पर All India कोटा की बात कर रहा हूँ, जो यहाँ seat थी, वो 8,705 seats थी, यानि कि 20 और 21 में जो seat increase हुई थी, वो 8,006 seat, 21 में ज्यादा increase हुई थी, यहाँ पर जो paper का level था, वो moderate था, अब बात करें 22 की, तो UR केटेगरी की कटव 5,96 रही थी, टोटल कंडिडेट अपेर हुए थे, 70 लाज 65,000, अब इसमें जो टोटल कंडिडेट increase हुए थे, 2,20,000 कंडिडेट increase हुए थे, seats की अगर बात करें तो 9,660 seats थी, ओल इंडिया कोटा के लिए, यानि की 955 seat increase हुए थी यहां, पेपर का जो difficulty level था, moderate था, लेकिन यहां पर AR-based क्यूशन आए थे, पेपर लेंदी था, लेकिन यहां पर कंडिडेट को जो फाइदा हुआ था, वो यह हुआ था कि student को 22 में 20 मिनेट्स ज्यादा दिये गए थे, इसकी वज़े से यह पेपर 21 की तरह ही सैमसा हो गया था, यानि की पेपर थोड़ा लेंदी था, AR-based क्यूशन थे, लेकिन 20 मिनेट्स ज्यादा मिलने के कारण, इस्टुडेंट्स के marks इसमें भी काफी आए थे, रेंग इसमें भी स्टुडेंट को काफी अच्छी रेंग मिली थी 22 में, इसलिए 21 और 22 का हम ज्यादा इसमें अंतर नहीं मान सकते, डिफिकल्टी लेवल सैमसा ही था, तो अगर इसमें हम कटोफ की बात करें, कटोफ देखें, तो इसमें 21 और 22 में सैमसी कटोफ है, एक ही कटोफ है, तो इससे हमें ये पता लगता है कि जो कटोफ डिपेंट कर रही है, इन तीन साल के अंदर, वो क्यूशन पेपर के डिफिकल्टी लेवल पर ही कटोफ डिपेंट कर रही है इसमें, अभी 23 में भी जो cutoff रहने वाली है उसके अंदर candidate जो appear होंगे इसमें 20 लाग के nearby candidate अपेर होने की possibility है 21 लाग से ज्यादा candidate registered होए हैं लेकिन हम मान रहे हैं कि इसमें 19 लाग 50,000 के nearby इसमें अपेर होंगे तो जो increase होंगे वो तो सें previous year की तरह होंगे और seatें भी काफी increase हो रही हैं वो भी previous year की तरह seatें increase हो रही हैं तो यह दो factor तो यहां काम नहीं करेंगे जो main factor काम करेगा factor तो मैंने बताया और भी काफी सारे होते हैं लेकिन यहां पर जो main factor है वो difficulty level of cushion paper ही यहां 23 की cutoff के लिए काम करेगा इस से हमें यह मालुम चल गया है कि 23 की cutoff इसके cushion paper पर ही depend करेगी 23 का cushion paper कैसा आता है वहां यह cutoff depend करेगी उसी cushion paper के पर है क्योंकि जिस ratio से candidate increase हो रहे हैं उसी ratio से seat भी increase हो रही है 21, 22 की तरह 23 में भी seat increase होंगी और इसमें भी जो seatे increase हो रही हैं वो काफी सारे states में seat increase हो रही है इसलिए यहां पर जो factor काम करेगा वो है difficulty level of cushion paper अभी need 23 का cushion paper कैसा रहेगा यह कैपाना मुश्किल है मुश्किल ही नहीं यहां नामुम्कीन भी है इसलिए हम यहां पर इसकी accurate cutoff तो नहीं बता सकते बट अगर paper 21 और 22 की तरह ही रहा तो यह cutoff UR के लिए 600 EWS के लिए 600 OBC के लिए 600 इनमें एक दो marks का अंतर रहेगा ST के लिए 470 और ST के लिए 450 cutoff रह सकती है यहां पर इतनी cutoff जा सकती है मैं फिर बता रहा हूं कि अगर यह paper 21 और 22 की तरह है रहा तो यहां पर बाकी factors काम करते हुए यह cutoff बाकी year से 5 marks increase होगी 21 और 22 से 5 marks increase होने की possibility है क्योंकि यहां बाकी factors भी काम करेंगे तो आपको target तो काभी लेके चलना है अगर इसमें देखो जो cutoff होती है वो last mark होती है मतलब की इस mark से down वाले candidate को seat मिलने की possibility नहीं होती है अगर आपको जो target लेकर चलना है वो high target लेके च चलना है जिससे आपको अच्छी college मिल सके अभी आपके पास में 10 से 12 days का समय बचा है इसमें आपको revision करना है और question paper की practice भी करनी है आप अवस्य ही select होंगे तो आपको अच्छा target लेके चलना है और इन दिनों मैं यह तो नहीं कह सकता है कि इन दिनों अभी आप शुरू से